हेलो फ्रेंस स्वागत आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में तो फ्रेंस अभी मैं नवदे विद्याले के हॉम पेज पूर हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेलेक्षन टेस्ट क्लास 6 तोज़त चोवीस रिजल्ट मतलब यहाँ से आप अपना कलास 6 का रिजल्ट चेक कर सकते हैं जो भी नवदे विद्याले में परिचा दिये हैं तो यहाँ पर आप अपना रोल लंबर और यहाँ पर अपना डेट अव बट डाल के रिजल्ट को यहाँ से चेक कर सकते हैं ठीक है ना तो देखिए बहुत सरा बच्चा comment कर रहा है कि जो अपना roll number डालने के बाद और date of birth डालने के बाद किसी का selection हुआ है तो किसी का selection नहीं हुआ है तो आएए यहाँ पर इस वीडियो के मैध्यम से मैं आपको कुछ ऐसा चीज बताने वाला हूँ जो कि आपको confusion हो रहा होगा ठीक है तो आपको सारा चीज किलियर हो जाएगा इस वीडियो को सुलुसियान तक देखिएगा ठीक है देखिए कुछ बच्चों का कहना है कि अगर मेरा selection होता है तो क्या लिखावा आएगा और अगर selection नहीं होता है तो क्या लिखावा आएगा तो उसी बात को इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं यहां से देखिएगा वीडियो को ठीक है तो देखिए यहाँ पर माल लेते हैं किसी candidate का selection हो गया है तो उसका क्या आए तो अब यहां से हम क्या करेंगे result को check करेंगे ठीक है तो यहां पर आपसक्ते हैं एक बटन आपको मेल रहा है चेक result का तो simply क्या करेंगा घ्लिक कर लीजिएगा तो देख सकते हैं यहां पर आपके सामने इस तरीके से लिखाओ आएका ग्रीन कलर में congratulations you are provisionally selected for admission मतलब आप admission के लिए select हो चुके हैं तो जो भी बच्चे का इस तरी के से green कलर में लिखा हुआ आ रहा है congratulations you are provisionally selected for admission तो समझे ये आपका selection हो चुका है ठीक है और आपको बहुत बहुत बधाई हो है ना तो चलिए अब आगे हम check कर लेते हैं कि माल लेते हैं किसी बच्चा का selection नहीं हुआ है तो उसका check करते हैं ठीक है तो यहाँ पर हम clear data कर देते हैं मतलब roll number और date of birth हटाएते हैं ठीक है अब हम यहाँ पर एक ऐसा बच्चा का roll number डालते हैं जो की selection उसका नहीं हुआ है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले हम roll number को डाल देते हैं ठीक है उसके बाद नीचे में उसका date of birth डालते हैं तो date of birth है 1 January 2013 ठीक है अब यहाँ पर क्या करेंगे चेक result करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपके सामने red color में यहाँ पर लिखावा आएगा यहाँ पर देखिए ध्यान से sorry you are not considered for admission in man select list मतलब यहाँ पर आपका selection नहीं हुआ है अगर इस तरह के से लिखावा आ रहा है तो आपका selection नहीं हुआ है और आपको बात कर लेते हैं यहाँ पर नीचे जो है एक note दिया हुआ है इसको देख लिजे अगर कोई जमू कस्मीर से देख रहे हैं तो उसके लिए यह है ठीक है देखिए इस note में कर रहा है note result of JNV result in respect of district गंदरबल जमू कस्मीर will be released separately मतलब जमू कस्मीर में एक जिला है जो की उसका नाम है गंदरबल तो जमू कस्मीर के गंदरबल जिला का जो result है वह भी जारी नहीं किया गया है उसका result अलग से जारी करेगा ठीक है तो इसी का यहां पर note में दिया हुआ है तो अगर आप जमू करस्मीर से इस वीडियो को देख रहे है तो यह आपके लिए है ठीक है तो इस तरीके से इस वीडियो में आपको समझाने का प्रियास कि अगर आपका list में नाम आयाई है अभी जो list आया है यह आपका first list है ठीक है इर आपका first list है अब देखिए second list जो सब्सक्राइब और सब्सक्राइब नाम आएगा तो अभी भी आपका कुछ चांस जरूर बनता है ठीक है तो उमीद बनाके रखिए ठीक है हो सकता है कि आपका second list में नाम आ जाए ठीक है तिस तरीके से मैंने इस वीडियो के माइदम से आपको समझाने का प्रियास किया उम्मिद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में जुरू आया होगा वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जुरू स लाएगा ठीक है तुहां से आप चेक कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स पूटियन तक्रीब है थैंक्यू फर वाचिंग दिस वीडियो